Hello students, Raman sir classes-EAD group में आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जैसे जैसे आप लोग लाइव बने वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। बात करते हैं स्टूडेंट आप लोगों के लास्ट सेशन की, जहां तक हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था वो था आप लोगों का जनरल टॉपिक ऑपरेशनल एम्पलीफायर की बात हम लोग लास्ट क्लास तक कर रहे थे, ठीक है। और दो टाइप के ऑपरेशनल एम्पलीफायर को हम लोगों ने डिस्कस भी किया था, जहां से बेस्ड आप लोगों को न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी एग्जामिनेशन में देखने को मिलता भी है, ठीक है। तो वहीं से बात करता हूं मैं आज आपको लास्ट क्लास में जो हम लोगों ने देखा भी था ओपैम्प की जो बात की थी, inverting and non inverting operational amplifier की, दोनों केसेस में हमने फॉर्मूलाज भी देखे थे कि जहां से आपको आउटपुट वोल्टेज या फिर गेन कैलकुलेशन के लिए कहता भी है, ठीक है। तो ओपैम्प की जब बात की थी हमने लास्ट क्लास का, थोड़ा सा फटाफट से आप लोगों को रिव्यू करवा देता हूं। हम लोगों ने कहा भी था कि स्टैंडर्ड जो आप लोगों के ऑपरेशनल एम्पलीफायर को बात हमने देखा भी था, तो यहाँ से हमने कहा था कि दो कैटेगरीज में हमने इसे डिवाइड किया था, ठीक है। और दोनों के सर्किट को हमने देखा था। सबसे पहले था आपका इन्वर्टिंग ओपैम्प, ठीक है। यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ तो this is inverting operational amplifier, ठीक है। सबसे पहले जो बात आई थी इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर, इन्वर्टिंग कहने का मतलब था आप लोगों का कि जब इनपुट कहां पर अप्लाई हुआ आप लोगों का, नेगेटिव टर्मिनल पर या ऋणात्मक टर्मिनल जो ओपैम्प का है वहां पर अप्लाइड है, ठीक है। फिर अगली बात आई थी आपकी, यहीं से जब आगे हमने देखा था तो वो था आपका नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर, ठीक है। यहीं से अगर मैं बात करता हूं तो दूसरा था आपका नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर। तो नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर में हमने देखा था कि इनपुट कहां पर अप्लाई होता आपका, जो नेगेटिव वो जो आपका पॉजिटिव टर्मिनल या नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल होता है, ठीक है। फिर इसी के बाद हमने बात की थी इन्वर्टिंग टर्मिनल के लिए, ये इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर के लिए जब हमने गेन की बात की थी तो हमने कहा भी था कि आउटपुट वोल्टेज, भाई गेन क्या होता है आपका, आउटपुट और इनपुट का रेशियो होता है। तो output upon input voltage is equal to जो आपका आया था that is equal to minus R F upon R one, जहां पर आर एफ आपके फीडबैक रजिस्टर को इंडिकेट कर रहा था और आर वन आपके इनपुट साइड के रजिस्टर को इंडिकेट कर रहा था। आर वन क्या था आपका, इनपुट साइड का रेजिस्टेंस था, ठीक है। फिर इसी तरह से अगर मैं बात करता हूं नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर की, तो नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर में भी हमने गेन देखा था तो वो निकला था कुछ इस तरह से, Output voltage upon input voltage is equals to, और फॉर्मूला बना था आपका one plus R F upon R one, ठीक है। ये कुछ इस तरह से फॉर्मूला बनकर आया था। तो ये आप लोगों को दोनों बातें लास्ट क्लास जब हम लोगों ने देखी थी, जहां पर हमने ऑपरेशनल एम्पलीफायर को डिस्कस भी किया था, वहां पर हमने इन बातों को देखा था। अब बात करता हूं स्टूडेंट आज के सेशन में कुछ बेसिक से छोटे-छोटे एक दो क्वेश्चंस की कि किस प्रकार का क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ से एग्जामिनेशन में पूछता भी है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं तो मैंने क्या कहा कि फोर या यहाँ से अगर मैं लिखूं, छोटा सा डायरेक्टली क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में गिवन कर देता है, ठीक है। कि हमने क्या कहा, ये कुछ इस तरह से एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर आप लोगों को बनाकर दे दिया, दिस इज नेगेटिव और ये आपका पॉजिटिव, ठीक है। तो नेगेटिव टर्मिनल को हमने कहा भी था कि नेगेटिव टर्मिनल क्या होता है आपका, इन्वर्टिंग टर्मिनल होता है, ठीक है। यहां पर हमने क्या कहा कि ये एक रजिस्टर आपके TG2 के एग्जाम में या ITI के एग्जाम में डायरेक्टली सर्किट देगा, या आप कह सकते हैं कि जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन देता है उनमें से maximum question direct formula based ही रहते हैं। तो इसलिए बस आपको सर्किट को देखकर उसे पहचानने की जरूरत है। तो ये कुछ इस तरह से अगर मैं देखूं यहां से, ठीक है, सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। और यहाँ मैंने क्या कहा, ये रजिस्टर हो गया और यहाँ मैंने इसे ग्राउंड कर दिया। अब मैंने यहाँ पर क्या कहा, ये कुछ इस तरह से अगर मैं लेकर भी चलता हूँ, या मैंने कुछ इस तरह से सिंपल सी बात कही कि ये वोल्टेज कुछ इस तरह से गिवन है 3 वोल्ट, ये हो गया आपका 2 ओम का रेजिस्टेंस, ये हो गया आप लोगों का 1 ओम का रेजिस्टेंस, और यहाँ हमने कह दिया आपसे कि ये आउटपुट वोल्टेज वी आउट हो गया, ठीक है। तो अब क्वेश्चन कैसे देता है, क्वेश्चन देगा स्टूडेंट आप लोगों को वो थ्योरेटिकली लिख कर देगा, ठीक है, और किस प्रकार से देगा ध्यान से देखें, ठीक है। ये तो इस तरह से सर्किट भी देगा साथ में। अब ये लिख कर देता है स्टूडेंट आपको कि दिए गए ऑपरेशनल एम्पलीफायर परिपथ के लिए, ठीक है, क्या कहा, दिए गए क्वेश्चन को ध्यान से देखें, नोट करें और समझते हुए लिखते रहें, कमेंट्स की तरफ नहीं जाना, आप लोग खुद से करते रहें। क्या कहा मैंने, दिए गए ऑपरेशनल एम्पलीफायर ओपैम्प के लिए, ठीक है, दिए गए ऑपरेशनल एम्पलीफायर के लिए, ठीक है, आउटपुट वोल्टेज का मान कितना होगा, दिए गए ऑपरेशनल एम्पलीफायर के लिए आउटपुट वोल्टेज का मान, आउटपुट वोल्टेज का मान कितना होगा, आउटपुट वोल्टेज का मान कितना होगा, कि आउटपुट वोल्टेज का वैल्यू कितना होगा, कितना होगा यदि, यहीं से आगे क्या कहा, यदि वोल्टेज गेन या वोल्टेज लब्धि जिसे हम कहते हैं, यदि वोल्टेज गेन 20 है, ठीक है। अगर वोल्टेज गेन 20 है तो आप लोगों को क्या बताना है स्टूडेंट, आपका दिए गए सर्किट के लिए आउटपुट वोल्टेज का मान कितना होगा। तो इस प्रकार का क्वेश्चन जब भी एग्जामिनेशन में आता है स्टूडेंट, यहाँ पर चाहे वैल्यू गिवन हो या ना हो, ये रजिस्टर आर, इसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसका पहला एंड या दूसरे एंड की अगर मैं बात करता हूँ कोई सप्लाई नहीं है और कहाँ कनेक्टेड आपका ग्राउंड पर, ठीक है। बाकी दूसरे सर्किट को आपने देखा कि जो हमारा इनपुट वोल्टेज तीन वोल्ट अप्लाई है वो कहाँ पर आपके नेगेटिव टर्मिनल पर। तो इससे हमें एक बात समझ में आ गई कि जो दिया गया सर्किट है वो कैसा है आपका इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर का सर्किट है, ठीक है। ये जो सर्किट दिया गया है ये कौन सा ऑपरेशनल एम्पलीफायर आपका इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर है। अब ये बात समझ आ गई कि अगर ये इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर है तो इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर के लिए हमने देखा भी था, किस तरह से देखा था कि अगर मैं जनरली बात करता हूं तो इसके लिए अगर मैं वोल्टेज गेन की बात करता हूं, ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से था आउटपुट वोल्टेज अपॉन इनपुट का वोल्टेज और दिस इज इक्वल्स टू ये रेशियो किसके बराबर होता आपका minus R F upon R one, ठीक है इतना। तो यहीं से अगर मैं आउटपुट वोल्टेज की बात करता हूं, अगर मैं इसी बात को आगे बढ़ाऊं तो आउटपुट वोल्टेज निकालना है तो इस इनपुट को ऊपर ले जाकर क्या कर लेता हूं, गुणे कर देता हूं, मल्टीप्लाई कर देता हूं। तो मैंने आपसे कहा कि output voltage is equal to input voltage गुणा minus R F upon R one, ये कुछ इस तरह से कर दिया, ठीक है। तो इनपुट वोल्टेज मैंने देखा इनपुट कितना था आपका, प्लस का थ्री वोल्ट था, तो थ्री गुणे, ठीक है, माइनस का फीडबैक रजिस्टर, तो आर एफ आपने देखा फीडबैक पर रजिस्टर जो है वो एक ओम का है, इनपुट साइड में जो रजिस्टर आपका वो टू ओम का है, तो माइनस वन अपॉन टू ये इस प्रकार से हो गया, ठीक है। तो कुल मिलाकर अगर मैं यहाँ से अब कहूँ भी तो ये कितना निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा माइनस एक दशमलव पाँच वोल्ट, माइनस वन पॉइंट फाइव वोल्ट आप लोगों का क्या आ जाएगा, आउटपुट आ जाएगा। तो ये हो गया आप लोगों का आउटपुट वोल्टेज, ठीक है। यहाँ से अगर मैं देखूं भी तो कुछ इस तरह से हमारा क्या निकल के आ गया, आउटपुट वोल्टेज निकल कर आ गया, ठीक है। ऐसे ही एक और क्वेश्चन की मैं बात करता हूं, आप लोग साथ के साथ नोट डाउन जरूर करते रहें या फिर स्क्रीनशॉट लेते रहें। बाकी पीडीएफ आप लोगों के विक्रांत बैच में जो आप लोगों के एप्लीकेशन पर विक्रांत बैच बना हुआ है वहां पर अपलोड हो जाएगा। चलिए यहीं से एक और क्वेश्चन की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, तो क्वेश्चन ने क्या कहा ये देखिएगा कि किसी नॉन इन्वर्टिंग ओपैम्प के लिए, ठीक है, किसी नॉन इन्वर्टिंग ठीक है, क्या कहा, किसी नॉन इन्वर्टिंग ओपैम्प के लिए, किसी नॉन इन्वर्टिंग ओपैम्प के लिए, ओपैम्प के लिए, किसी नॉन इन्वर्टिंग ओपैम्प के लिए, ठीक है, आउटपुट वोल्टेज का मान, आउटपुट वोल्टेज का मान, आउटपुट वोल्टेज का मान, यहाँ से क्या कहा आपको, आउटपुट वोल्टेज का मान 30 वोल्ट है, तो, तो इनपुट वोल्टेज का मान, तो इनपुट वोल्टेज का मान कितना होगा, तो इनपुट वोल्टेज का मान कितना होगा। ठीक है, तो आउटपुट वोल्टेज आपको गिवन है और आपको निकालना है इनपुट का वोल्टेज कितना होगा। ठीक है, जब या इसी के आगे अगर मैं कहूं कि यदि दिए गए परिपथ के लिए, यदि दिए गए परिपथ के लिए, यदि दिए गए परिपथ के लिए, यदि दिए गए परिपथ के लिए वोल्टेज गेन का मान, यदि दिए गए परिपथ के लिए वोल्टेज गेन का मान, यदि दिए गए परिपथ के लिए वोल्टेज गेन का मान, कि जो आपका सर्किट दिया गया है उसके लिए वोल्टेज गेन का मान 5 है। ठीक है, वोल्टेज गेन का मान यदि 5 है तो आप लोगों को क्या बताना है, आउटपुट गिवन है, आपको आपकी बार इनपुट वोल्टेज बताना है। ठीक है, सर्किट कुछ इस प्रकार से बनाकर दिया हुआ है। ठीक है, बाकी की चीजें लिखी नहीं है बल्कि सर्किट बनाकर दिया है। कुछ इस प्रकार से बात कही है कि ये एक रजिस्टर है, ठीक है, यहाँ से इसे ग्राउंड किया गया है। ठीक है, ये आपका 2 ओम का है। यहीं अगर मैं बात करता हूँ तो ये रजिस्टर आप लोगों का कैसा है, इस प्रकार से अगर मैं लेकर चलूँ तो ये हमारा 10 ओम का रजिस्टर है। ठीक है, ये हो गया हमारा आउटपुट वोल्टेज वी आउट। ठीक, और फिर इसी प्रकार से हमने कहा कि ये हमारा 3 ओम का रजिस्टर है। ठीक है, और यहाँ पर एक सप्लाई इस तरह से कनेक्टेड है। ठीक है, ये हमने कहा 2 वोल्ट की सप्लाई नहीं, 2 वोल्ट की नहीं, हमें क्या करना है, इनपुट वोल्टेज वी आई निकालना है। ठीक है, ये तो हमें कैलकुलेट करना है। अब देखिए स्टूडेंट, अगर इस तरह से सर्किट गिवन होगा, अपने आप से करने की कोशिश ज़रूर करें। ठीक है, बाकी मेरे साथ देखते रहें, मैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दूँगा आपको, क्योंकि चीज़ें हमें कम समय में बहुत ज़्यादा कंप्लीट करनी है। अब देखिएगा, यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ तो हमें पता है, ठीक है, कि वोल्टेज गेन किसके लिए, अगर मैं यहाँ से लिखता भी हूँ कि वोल्टेज गेन, ठीक है, मैंने क्या कहा, वोल्टेज गेन। और किसके लिए वोल्टेज गेन आपका, नॉन इन्वर्टिंग ओपैम्प के लिए या नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर के लिए। नॉन इन्वर्टिंग कहने का मतलब अगर ये क्वेश्चन, भाई यहाँ पर तो ये था कि क्वेश्चन ने खुद हमें ये बात कही कि एम्पलीफायर कैसा है, नॉन इन्वर्टिंग है। अगर ये नहीं भी कहता तो हमें सिंपल सी बात देखनी थी कि हमारा इनपुट कहाँ पर अप्लाई है आपका, ये इनपुट वोल्टेज है और ये कहाँ अप्लाई हो रहा है आपके पॉजिटिव टर्मिनल पर। पॉजिटिव मतलब नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पर। नॉन इन्वर्टिंग पर अगर अप्लाई हो रहा है, और दूसरी बात आपने देखी कि इन्वर्टिंग टर्मिनल हमारा ग्राउंड है, ठीक है, तो हमें डायरेक्टली समझ आ गया, इस सर्किट को देखकर हमें पता चल गया कि ये कैसा एम्पलीफायर है। एक आपका ये हमारा नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर है, ठीक है। नॉन इन्वर्टिंग मतलब जो इन्वर्ट नहीं है, और जो इन्वर्ट नहीं है, जो नेगेटिव नहीं है, इसका मतलब वो कैसा है आपका, पॉजिटिव है। तो इसलिए हमने इसको क्या कहा, नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर। तो ऐसे ऑपरेशनल एम्पलीफायर के लिए आप लोगों को लास्ट क्लास में वोल्टेज गेन परिभाषित किया था। कैसे था आपका, आउटपुट वोल्टेज अपॉन इनपुट का वोल्टेज और इज इक्वल्स टू, अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था कितना होता है, one plus R F upon R one होता है। ये कुछ इस तरह से क्या होता है आपका, गेन परिभाषित होता है या गेन का फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो ये निकल गया वोल्टेज गेन किसके लिए आप लोगों का, नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशनल एम्पलीफायर के लिए। यहीं से अगर मैं बात करूं कि मुझे इनपुट वोल्टेज निकालना है, सॉरी ये निकालना है, तो ये चले गया ऊपर और ये आ जाएगा नीचे। तो मैंने कहा कि इनपुट वोल्टेज अगर मुझे निकालना है तो आउटपुट वोल्टेज अपनी जगह पर है, डिवाइड बाई ये पूरा आ जाएगा नीचे, ठीक है। तो output voltage divided by one plus R F upon R one, ये इस तरह से बन जाएगा। अब फटाफट से वैल्यू रखते हैं क्योंकि हमें आउटपुट वोल्टेज की वैल्यू भी गिवन है, कितनी गिवन है उस बात को देखते हैं। हमने यहां से सिंपल सी बात कही कि देखें आउटपुट वोल्टेज का मान अगर हम जनरली देखें भी तो हमने क्या कहा, आउटपुट वोल्टेज कितना है, 30 वोल्ट है। तो इनपुट वोल्टेज का मान बताना है जबकि गेन हमारा 5 है, ठीक है। तो गेन 5 है और हमें निकालना क्या है, आउटपुट वोल्टेज हमें गिवन है। ये देखिएगा कि ये हमारा क्या है, आउटपुट वोल्टेज गिवन है, ठीक है। तो यहां से अगर हमें गेन ना भी गिवन होता, क्योंकि ये गेन हमारा हो सकता है कि वेरी कर जाए यहां से, ठीक है। तो अगर गेन गिवन है स्टूडेंट तो हमारे पास दो तरीके हैं निकालने के, ठीक। एक तो ये हो गया और दूसरी बात हम डायरेक्टली ये भी तो कर सकते हैं, पर यहाँ हो सकता है कंडीशन सेटिस्फाई ना हो, तो कंडीशन को सेटिस्फाई करवा लेंगे। हमने क्या कहा, हमने सिंपल सी बात कही कि वोल्टेज गेन, अगर मैं बात करूं भी कि voltage gain is equals to होता आपका आउटपुट वोल्टेज अपॉन इनपुट का वोल्टेज। तो इसका मतलब क्या आपका कि अगर हम यहाँ से इनपुट का वोल्टेज निकालेंगे तो ये सिंपल बन जाएगा आउटपुट वोल्टेज अपॉन गेन, ठीक है, या वोल्टेज गेन। तो आउटपुट वोल्टेज कितना है, आउटपुट का वोल्टेज आप लोगों का ये 30 वोल्ट, ठीक है, ये आ गया आपका 30 वोल्ट और डिवाइड बाई गेन इनपुट, गेन आपका 5 है। तो इसका मतलब जो हमारा आउटपुट का वोल्ट, वो इनपुट का जो वोल्टेज निकल कर आएगा वो कितना आएगा, पाँच छक्के तीस, तो ये आ जाएगा आपका 6 वोल्ट, ठीक है। इनपुट वोल्टेज का जो मान निकल कर आ रहा है वो कितना आ रहा है आपका, 6 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। यहाँ से आप देख भी सकते हैं कि इस फॉर्मूले की भी हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। कब, जब हमारे पास ये हमने देखा कि गेन गिवन है और आउटपुट का वोल्टेज डायरेक्टली गिवन है, तो हम आउटपुट अपॉन इनपुट से इनपुट के वोल्टेज को निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर इनपुट का वोल्टेज नहीं होता, ठीक है, यहाँ से अगर मैं बात कहूँ भी कि इनपुट वोल्टेज या हमारे पास गेन नहीं होता तो हम आउटपुट रखते और आरएफ और आर वन की वैल्यू को रखकर इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। तो इसे फटाफट से देख लें। बेसिक सी बात है आपकी, इस टाइप का क्वेश्चन आपको जनरली पूछ सकता है। हो सकता है ये वैल्यूज वेरी कर रही हो तो उससे कंफ्यूज नहीं होना, आपको बस मेथड याद रखना है, ठीक है, कि आपको क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है और इस तरह से भी पूछ सकता है जिसमें आप लोगों को गेन का फॉर्मूला यूज करना पड़े। दोनों में से कोई भी तरीके से क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में पूछ सकता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट जरूर लेते रहें और चीजों को नोट डाउन करते रहें। क्लियर है इतना? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चैप्टर आप लोगों का आता है, ये तो था आपका ऑपरेशनल एम्पलीफायर ओपैम्प, ठीक है। इसी सीक्वेंस में अब आगे बढ़ते हैं तो अगला चैप्टर जो आप लोगों का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है वो है आपका, फटाफट से लिखें, दैट इज ऑसिलेटर सर्किट, ठीक है। अगला चैप्टर देखते हैं हम लोग, ऑसिलेटर सर्किट, ठीक है। क्या कहा यहाँ से आपका ऑसिलेटर सर्किट, ठीक है। ऑसिलेट करने का मतलब हमारे दिमाग में डायरेक्टली आता है कि किसी चीज का फ्लक्चुएट करना, ठीक है, मतलब फिक्स नहीं रहना, बार-बार परिवर्तित होते रहना, ठीक है। तो ये हो गया आपका ऑसिलेटर सर्किट। तो अब अगर मैं बात भी करता हूं, यहाँ से अगर मैं देखता भी हूँ ऑसिलेटर सर्किट को, ठीक है, तो ऑसिलेट करने का मतलब हमारे दिमाग में क्या आ रहा है, किसी चीज का फ्लक्चुएट करना, बार-बार परिवर्तित होना, ठीक है। तो क्या होता आपका एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, अगर मैं ऑसिलेटर की बात भी करूं, एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो क्या करता आपके डीसी को एसी में परिवर्तित करने का काम करता है। पहले अभी हमने कुछ दिन पहले पढ़ा था कि एसी को डीसी में परिवर्तित करता है, वो था रेक्टिफायर। ठीक है, यहाँ ऑसिलेटर की अगर मैं बात करता हूं तो यहां से क्या निकल कर आता है, ऑसिलेटर एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है। साथ के साथ लिखते रहें और समझते भी रहें। ऑसिलेटर एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है, ऑसिलेटर एक या ऑसिलेटर एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है, ऑसिलेटर एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है कि ये एक क्या होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है। ठीक है, जो कि कब बनता है, यह एक ऑसिलेटर सर्किट या ऑसिलेटर सर्किट एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है जो कि जो क्या करता है आपका डीसी को एसी में परिवर्तित करता है, जो डीसी को एसी में परिवर्तित करता है। ठीक है, डीसी मतलब कांस्टेंट को और एसी मतलब अल्टरनेटिंग। ठीक है, परिवर्तनशील जिसे कहते हैं, डीसी को एसी में परिवर्तित करता है। ठीक है, तो यहां से क्या कहा आप लोगों का कि आपका ऑसिलेटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जो डीसी को एसी में परिवर्तित करता है। ठीक है, ध्यान से सुने और समझते रहें। डीसी को क्या कर रहा है, एसी में बदल रहा है। एसी को डीसी में कौन बदलता था, वो होता था आपका रेक्टिफायर। ठीक है, चलिए अगली बात आती है आपकी कि करता क्या है ऑसिलेटर। तो ऑसिलेटर सर्किट, अगर मैं यहां से देखूं भी ऑसिलेटर सर्किट, कि जो आपका ऑसिलेटर सर्किट होता है ये क्या करता है, ये हमारे पीरियोडिक और ऑसिलेटिंग सिग्नल, सामयिक और जो आप लोगों के हिलने वाले दोलन वाले सिग्नल होते हैं, तो ऑसिलेटर सर्किट क्या करता है, पीरियोडिक। पीरियोडिक आपने पढ़ा भी होगा एसी फंडामेंटल में। ठीक है, पीरियोडिक कहने का मतलब होता है एक फिक्स पीरियड के बाद या एक फिक्स टाइम पीरियड के बाद दोबारा रिपीट होना, पुनरावृत्ति अगर कोई सिग्नल कर रहा है तो वो होता है पीरियोडिक। तो ऑसिलेटर सर्किट पीरियोडिक वह कैसे ऑसिलेटिंग सिग्नल को, दोलन वाले सिग्नल को, ऑसिलेटिंग सिग्नल को, तो क्या कहा आपका, ऑसिलेटिंग सिग्नल्स को जनरेट करता है। पीरियोडिक व ऑसिलेटिंग सिग्नल को जनरेट करता है। ठीक है, ऑसिलेटर क्या करता है आपका, पीरियोडिक व ऑसिलेटिंग सिग्नल को जनरेट करता है। ठीक है, पीरियोडिक मतलब ऐसा सिग्नल जो एक फिक्स टाइम इंटरवल के बाद रिपीट कर रहा है। ठीक है, और ऑसिलेटर का, ऑसिलेटिंग का मतलब होता है आपका कि ऐसा सिग्नल जो कांस्टेंट नहीं है, जो बार बार क्या कर रहा है आपका, फ्लक्चुएशन कर रहा है, जिसमें ऑसिलेशंस हैं। ठीक है, इतना ये इसी बात को अब मैं कह सकता हूं भाई डीसी सिग्नल होता है, वो डीसी वैल्यू होती है तो कैसा होता है आपका, कांस्टेंट वैल्यू होती है। ठीक है, एसी जो होता है वो कैसा होता है, बाई डायरेक्शनल होता है, कभी पॉजिटिव कभी नेगेटिव, कभी हाई कभी लो। तो यहीं से बात निकल कर आती है आपकी कैसे कि ऑसिलेटर क्या करता है स्टूडेंट आपका, एकल दिशीय सिग्नल को, जो कौन होता है, डीसी होता है, उसे द्विदिशीय सिग्नल मतलब आपका एसी में परिवर्तित करता है। तो हमने क्या कहा, ऑसिलेटर, यहीं से आगे अगर मैं बढ़ता हूं, ऑसिलेटर क्या करता है आपका, एकल दिशीय सिग्नल को, ठीक है, या एक दिशीय सिग्नल को, ठीक है, तो यहां से कहा ऑसिलेटर क्या करता है आपका, एकल दिशीय सिग्नल। अब एकल दिशीय सिग्नल कौन सा होता है आपका, डीसी होता है। लिखने का तरीका है एग्जाम एग्जामिनर का, बाकी बात वही है। एकल दिशीय सिग्नल को द्विदिशीय सिग्नल में, ठीक है, क्या कहा, एकल दिशीय सिग्नल को द्विदिशीय सिग्नल, ठीक है, कि एकल दिशीय सिग्नल को क्या करता है आपका, द्विदिशीय सिग्नल, ठीक है। अब द्विदिशीय कहने का मतलब है कि दोनों डायरेक्शनल में, आप इस बात को कह भी सकते हैं कि ऑसिलेटर क्या कर रहा है, यूनिडायरेक्शनल सिग्नल को बायडायरेक्शनल सिग्नल में, और बायडायरेक्शनल सिग्नल कौन सा होता है आपका, एसी होता है, एसी में परिवर्तित करता है, ठीक है, एसी में परिवर्तित करता है। तो ऑसिलेटर क्या करता है आपका, परिवर्तित करता है यूनिडायरेक्शनल सिग्नल को बायडायरेक्शनल सिग्नल में चेंज करने का काम या परिवर्तित करने का काम करता है। किस किस प्रकार के वेवफॉर्म को जनरेट कर सकता है, तो ये भी बात याद रखें कि ऑसिलेटर, ठीक है, यहीं से अगर मैं लेकर चलता हूं ऑसिलेटर, ठीक है, कैसे कैसे सिग्नल को जनरेट कर सकता है, साइन वेव को, ठीक है, सबसे पहले बात आती है ऑसिलेटर साइन वेव को या फिर स्क्वायर वेव को, बस वहां ऑसिलेशंस होने चाहिए, साइन वेव, स्क्वायर वेव, या इसी बात को हम रेक्टेंगुलर वेव में भी लिख सकते हैं, ठीक है, sine wave, square wave, rectangular wave, ठीक है, या फिर ट्रायंगुलर वेव, ट्रायंगुलर वेव, त्रिभुजाकार सिग्नल, ट्रायंगुलर वेव को जनरेट करता है, या यहीं से मैं लिखूं आदि को जनरेट करता है, ठीक है, इस टाइप के बहुत सारे सिग्नल को, आदि सिग्नल को जनरेट करता है, ठीक है, तो यहां से निकल कर आया आदि सिग्नल को जनरेट करता है, ठीक है, जनरेट करता है, ठीक है। तो ऑसिलेटर सर्किट क्या होता है आपका, साइन वेव हो गया, स्क्वायर वेव हो गया, रेक्टेंगुलर हो गया, ठीक है, या फिर आप लोगों का ट्रायंगुलर वेव हो गया, त्रिभुजाकार सिग्नल हो गया, ठीक है, इन सारे सिग्नल्स को जनरेट करने का काम करता है, ठीक है। ऑसिलेट करने का मतलब ही क्या होता है आपका, फ्लक्चुएटिंग सिग्नल या परिवर्तनशील सिग्नल जिसे हम कहते हैं, ठीक है। कहने का मतलब अगर मैं यहां से कहूं भी तो जैसे सबसे पहले बात हमने क्या कही, साइनसोइडल सिग्नल को जनरेट करना, तो यहां से अगर मैं देखूं भी तो कुछ इस प्रकार से ये टाइम के रिस्पेक्टिवली मैंने बात कही कि इस प्रकार का ये सिग्नल, ये क्या स्टूडेंट आपका साइन वेव है, ठीक है, तो ये जनरेट करता आपका। फिर इसी तरह से हमने कहा स्क्वायर वेव, तो स्क्वायर वेव की बात आई तो आपने यहाँ से कुछ इस तरह से दिस इज टाइम टी और ऐसे सिग्नल को जनरेट कर लिया, तो ये क्या आपका स्क्वायर वेव को भी जनरेट करता है। सेम इसी तरह से आप रेक्टेंगुलर वेव भी कह सकते हैं। और नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूं तो इसी सीक्वेंस में आप लोग ट्रायंगुलर वेव भी कह सकते हैं, ठीक है। यहीं से अगर मैं लिखता भी हूं तो कैसे हो जाएगा आपका, जनरली अगर हम लोग देखें भी तो कुछ इस तरह से ये टाइम एक्सिस में, ठीक है, और ऐसे आप लोगों का क्या हो जाएगा, इस तरह से ट्रायंगुलर सिग्नल भी जनरेट हो जाता है, ठीक है। तो पीरियोडिक कहा है, इसका मतलब ये आप लोगों का माइनस इन्फिनिटी से आता है, ठीक है। ये सिग्नल कहाँ से आता है आपका, माइनस इन्फिनिटी से, और कहाँ तक जाता आपके प्लस इन्फिनिटी तक। वही सिग्नल क्या होता है आपका, पीरियोडिक। तो अब ध्यान से देखें, आप बात को सुने कि ऑसिलेटर सर्किट करता क्या है। सबसे पहली बात निकली स्टूडेंट आप लोगों की, यहाँ से अगर हम लोग जनरल बात करते हैं, हमने कहा कि एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो क्या करता है आपका, एसी को डीसी में परिवर्तित करता है, ठीक है। तो किसको परिवर्तित करता है आपका, वो डीसी को एसी में परिवर्तित करता है, एसी को डीसी में रेक्टिफायर करता है और डीसी को एसी में ऑसिलेटर करता है, ठीक है। फिर दूसरी बात आई, ये कैसे सिग्नल को जनरेट करता है, तो हमने कहा कि ये आपका पीरियोडिक और ऑसिलेटिंग सिग्नल को जनरेट करता है। कैसे सिग्नल को करता है, पीरियोडिक कह सकते हैं, और इसी तरह से हमने क्या कहा, पीरियोडिक और ऑसिलेटिंग सिग्नल्स को जनरेट करने का काम करता है, ठीक है। तो पीरियोडिक और ऑसिलेटिंग, पीरियोडिक और ऑसिलेटिंग कहने का मतलब क्या है, यहां आप इस बात को समझ भी सकते हैं। भाई इस टाइम से स्टार्ट हुआ सिग्नल, फिर यहां से रिपीट हो गया, फिर इतने बाद रिपीट, तो ऐसा सिग्नल जो एक फिक्स टाइम इंटरवल के बाद, और ये टाइम इंटरवल आपका टू पाई का है इस सिग्नल के लिए, जो फिक्स टाइम इंटरवल के बाद बार बार रिपीट कर रहा है, ऐसा सिग्नल होता है आपका पीरियोडिक सिग्नल, ठीक है। फिर इसी बात को हमने आगे बढ़ाया कि ऑसिलेटर क्या करता है आपका, यूनिडायरेक्शनल सिग्नल को, एकल दिशीय सिग्नल को बाई डायरेक्शनल सिग्नल, द्विदिशीय सिग्नल में परिवर्तित करता है। ऑसिलेटर आपके साइन वेव को या स्क्वायर वेव को या फिर रेक्टेंगुलर वेव को, ठीक है, या इसी तरह से मैं कहूं ट्रायंगुलर वेव को जनरेट करने का काम करता है, ठीक है। तो ये तो था आपका बेसिक इंट्रोडक्शन ऑसिलेटर का। एक बार फटाफट से देख लें और अगर कोई डाउट हो तो उस बात को भी आप लोग पूछ लें, ठीक है। यहाँ तक चीज़ों को ध्यान से देख लें, कहीं पर नहीं समझ आ रहा हो तो चीज़ें भी आप लोग देख लें, बाकी एक एक चीज़ को नोट डाउन ज़रूर करते रहें, ठीक, तो अभी तक तो हमें यह पता चल गया कि ऑसिलेटर होता क्या है। ऑसिलेटर क्या होता है आपका? डीसी को एसी में परिवर्तित करता है, कांस्टेंट सिग्नल को परिवर्तनशील में परिवर्तित करता है। ये आपके पीरियोडिक और ऑसिलेटिंग सिग्नल को जनरेट करता है। ठीक है, फिर अगली बात आई आपकी यूनिडायरेक्शनल सिग्नल को बाईडायरेक्शनल सिग्नल में चेंज करता है। किस किस टाइप का सिग्नल जनरेट होता है, जैसे साइन वेव हो गया, स्क्वायर वेव हो गया, रेक्टेंगुलर हो गया या फिर ट्रायंगुलर वेव हो गया, इन सारे सिग्नल्स को जनरेट करने का काम करता है। ठीक, अब बात आती है कि ये तो ऑसिलेटर के बारे में था कि ऑसिलेटर क्या होता है। अगली बात आती है कि ऑसिलेटर सर्किट बनता कैसे है। ठीक है, तो यहाँ से अगर हम देखें भी तो नेक्स्ट लिखिएगा कि ऑसिलेटर सर्किट बनता कैसे है। ठीक है, तो यहाँ से हमने कहा भी कि ऑसिलेटर सर्किट। अब सर्किट की बात करते हैं कि ऑसिलेटर सर्किट बनता कैसे है। ठीक है, ऑसिलेटर सर्किट, तो ऑसिलेटर सर्किट को अगर हम लोग देखें तो किसी भी एम्पलीफायर में, ध्यान से सुनना मेरी बात को, किसी भी प्रवर्धक सर्किट में, किसी भी एम्पलीफायर सर्किट में अगर पॉजिटिव फीडबैक लगा दिया जाए, तो आप लोगों को फीडबैक एम्पलीफायर पढ़ाया था लास्ट क्लास में, और उसमें कहा भी था कि हम लोग जो एम्पलीफायर में यूज करते हैं वो नेगेटिव फीडबैक को करते हैं क्योंकि गेन कम हो जाता है और स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। पर वो इसलिए क्योंकि हमें स्टेबल करना था, यहाँ स्टेबल नहीं करना है। ऑसिलेशन का मतलब आपका हमें फ्लक्चुएटिंग बनाना है। तो हमने क्या कहा, ऑसिलेटर सर्किट की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, तो ये कैसे बनता है, तो जब किसी, जब किसी प्रवर्धक या एम्पलीफायर सर्किट में, जब किसी एम्पलीफायर सर्किट में, जब किसी एम्पलीफायर सर्किट में, ठीक है, क्या कहा यहां से, जब किसी एम्पलीफायर सर्किट में, ठीक है, कैसा लगाया जाता है आपका, धनात्मक फीडबैक लगाया जाता है, ठीक है, या पॉजिटिव फीडबैक लगाया जाता है। फीडबैक का मतलब समझाया था आउटपुट को इनपुट पर कनेक्ट करना। जब किसी एम्पलीफायर सर्किट में धनात्मक फीडबैक लगाया जाता है, पॉजिटिव फीडबैक लगाया जाता है, ठीक है, तो पॉजिटिव फीडबैक जब लगाया जाता है तो बनने वाला सर्किट, तो बनने वाला सर्किट, ठीक है, तो जो सर्किट बनकर आता है तो बनने वाला सर्किट कौन सा सर्किट होता है आपका, ऑसिलेटर सर्किट होता है। ठीक है, तो जो सर्किट बनकर आता है ऑसिलेटर सर्किट होता है। ठीक है, तो सर्किट जो बनकर आया वो क्या होता है आपका, ऑसिलेटर सर्किट होता है। ठीक है, तो यहाँ हमने क्या कहा, अगर हम लोग देखते भी हैं कि किसी एम्पलीफायर में अगर हम पॉजिटिव फीडबैक लगा रहे हैं, कैसे, मैंने आपसे कहा इस तरह से अगर हम लोग लेकर भी चलते हैं, ठीक है, कि ये हमारा क्या है, कोई एक एम्पलीफायर है। हमने सिंपल सी बात कही कि ये इस तरह से हमारा एक एम्पलीफायर सर्किट है, प्रवर्धक परिपथ है। ठीक है, अब हमने क्या कहा कि इस एम्पलीफायर पर हमें क्या लगाना है, पॉजिटिव फीडबैक लगाना है। यहाँ से अगर हम लोग देखते भी हैं कि इस पर सबसे पहले बात करें तो ये देखिएगा, ये एम्पलीफायर हो गया। ठीक है, इस पर हमने क्या कहा कि यहाँ से इनपुट आ रहा है। ठीक है, ये क्या आप लोगों का ये हमने इनपुट अप्लाई किया कि ये हो गया इनपुट। ठीक है, और ये यहाँ से अगर हम लोग देखते हैं तो ये आ गया इसका आउटपुट, कि इनपुट हो गया और क्या हो गया आपका आउटपुट हो गया। ठीक है, इतना कि किसी एम्पलीफायर सर्किट के आउटपुट को पॉजिटिव फीडबैक के साथ इनपुट पर जोड़ दिया जाए। ठीक है, अब किस फैक्टर से जोड़ा जा रहा है वो हो गया आपका फीडबैक फैक्टर। तो यहाँ हमने लिख दिया कि ये हो गया फीडबैक। ठीक है, अब बात कैसे आई कि आउटपुट को कनेक्ट किया जा रहा है कहां पर, आपके इनपुट पर। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से अगर आउटपुट से फीडबैक लेकर इनपुट पर कनेक्ट, और कैसे कनेक्ट हो रहा है कि अगर जोड़ा जा रहा है पॉजिटिव इनपुट वैल्यू के साथ उसे ऐड कराया जा रहा है, तो इस प्रकार का फीडबैक कैसे होता है आपका, पॉजिटिव फीडबैक। ठीक है, और ये जो पूरा का पूरा सर्किट बनकर आया है पॉजिटिव फीडबैक लगाने के बाद, इस सर्किट को क्या कहते हैं, यही हमारा क्या है, ऑसिलेटर सर्किट है। ठीक है, तो ध्यान से देखें हमने क्या कहा, किसी एम्पलीफायर पर हमने कैसा फीडबैक लगाया था, धनात्मक फीडबैक या पॉजिटिव फीडबैक लगाया था, और बनकर जो सर्किट आया वो कौन सा सर्किट आया आपका, ऑसिलेटर सर्किट आया। ठीक है, तो ऑसिलेटर सर्किट कैसे बनता है इस बात को आप लोग दिमाग में याद भी रखें कि किसी भी, ठीक है, मैं सिंपल से बात कहता हूं कि किसी भी प्रवर्धक परिपथ में, ठीक है, या किसी भी एम्पलीफायर में पॉजिटिव फीडबैक लगा देने से, ठीक है, फिर या पॉजिटिव फीडबैक लगाते ही क्या बनता आपका, ऑसिलेटर सर्किट बनता है। ठीक है, कि किसी भी एम्पलीफायर में आप धनात्मक फीडबैक या पॉजिटिव फीडबैक लगा दें तो वो क्या बन जाएगा आपका, ऑसिलेटर सर्किट बन जाएगा। ठीक है, तो ये तो बात हुई किसके, ऑसिलेटर सर्किट के। ध्यान से देखते रहें एक एक चीज को और पॉज करके नोट डाउन जरूर करते रहें। ठीक है, चलिए ये तो बात थी किसकी, ऑसिलेटर सर्किट की। अब बात आती है कि ऑसिलेटर का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है। ठीक है, तो हमने कहा ऑसिलेटर सर्किट के अनुप्रयोग, ठीक है, कहाँ कहाँ पर इसके एप्लीकेशन हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो हमने लिखा ऑसिलेटर ऑसिलेटर सर्किट के अनुप्रयोग कहाँ पर इसके एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं। तो ऑसिलेटर सर्किट के अनुप्रयोग, इसके एप्लीकेशंस की बात करते हैं कि क्या-क्या और कहाँ-कहाँ पर इसके एप्लीकेशंस देखने को मिलते हैं। ठीक है, ऑसिलेटर सर्किट के अनुप्रयोग। ठीक है, तो ऑसिलेट का मतलब क्या होता है आपका? फ्लक्चुएटिंग से या बार-बार चेंज होने से या परिवर्तन से। ठीक है, तो अब देखें ऑसिलेटर का प्रयोग कहाँ कहाँ पर होता है, या ऑसिलेटर सर्किट के अनुप्रयोग की बात अगर हम लोग करते हैं, एक एक बात को ध्यान से लिखते हुए समझते जरूर रहें। ठीक है, सबसे पहले बात आती है आपकी कि किसी भी फिक्स फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को जनरेट करने में, ठीक है, किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी या विशिष्ट फ्रीक्वेंसी, किसी भी स्पेसिफिक, किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी, ठीक है, तो हमने क्या कहा यहाँ से, किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी या अगर हम लोग कहें भी विशिष्ट आवृत्ति, ठीक है, कोई भी स्पेसिफिक हो सकता है, विशिष्ट आवृत्ति, किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी या विशिष्ट आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करने के लिए, के सिग्नल को जनरेट करने के लिए, के सिग्नल को जनरेट करने के लिए किसका प्रयोग होता है आपका? ऑसिलेटर का प्रयोग होता है जनरेट करने के लिए। ठीक है, कि किसी भी विशिष्ट फ्रीक्वेंसी या स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने के लिए ऑसिलेटर सर्किट का प्रयोग होता है। या ऑसिलेटर का यूज हम कहाँ करते हैं? किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को जनरेट करने के लिए करते हैं। ठीक है, अब इसी बात में दो बातें और निकल कर आती हैं कि स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी जनरेट तो होती है, बट कैसे ये देखेगा कि यदि ऑसिलेटर सर्किट, ठीक है, यदि ऑसिलेटर सर्किट के, यदि ऑसिलेटर सर्किट में, यदि ऑसिलेटर सर्किट में फीडबैक, जो ऑसिलेटर सर्किट में फीडबैक है एम्पलीफायर पर मतलब, ठीक है, यदि ऑसिलेटर सर्किट में फीडबैक सर्किट रेजिस्टर व कैपेसिटर की सहायता से बनाया गया है, सर्किट आर व सी की मदद से बनाया गया है, रेजिस्टर व कैपेसिटर की हेल्प से बनाया गया है, मदद से बनाया गया है, ठीक है, कि जो आपका फीडबैक सर्किट है ऑसिलेटर में, ठीक है, वो किससे बनाया गया है? आर और सी की मदद से बनाया गया है, रेजिस्टर और कैपेसिटर की हेल्प से बनाया गया है। तो लो फ्रीक्वेंसी, तो लो फ्रीक्वेंसी या निम्न आवृत्ति का सिग्नल, ठीक है, लो फ्रीक्वेंसी या निम्न आवृत्ति सिग्नल जनरेट होता है, निम्न आवृत्ति का सिग्नल जनरेट होता है। कहने का मतलब जब हमने एम्पलीफायर के साथ पॉजिटिव फीडबैक लगाया तो ऑसिलेटर बना। अब बात क्या कही कि ये जो फीडबैक होगा ये अगर रेजिस्टर और कैपेसिटर की हेल्प से बना होगा, आर एंड सी की हेल्प से बना हुआ होगा, तो ये होगा आपका लो फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने वाला ऑसिलेटर, या आप कह सकते हैं कि ये ऑसिलेटर आपका निम्न आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करेगा। कैसे फ्रीक्वेंसी को जनरेट करेगा आपकी? लो फ्रीक्वेंसी या फिर निम्न आवृत्ति की फ्रीक्वेंसी को जनरेट करेगा। तो दो बातें निकल के आई कि ऑसिलेटर कहाँ यूज होता है, किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को जनरेट करवाने के लिए, और दूसरी बात अगर आर और सी से बनाया आपने फीडबैक सर्किट को, तो फिर आपकी वो जो स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी होगी वो कहाँ होगी, आपकी लो फ्रीक्वेंसी रीजन में होगी, निम्न आवृत्ति में होगी। इसी बात को थोड़ा सा और आगे लेकर अगर हम चलते हैं तो फिर बात निकल कर आती है आपकी कि यदि ऑसिलेटर सर्किट, यदि ऑसिलेटर सर्किट, यदि ऑसिलेटर सर्किट एल व सी की हेल्प से, यदि ऑसिलेटर सर्किट एल मतलब आपका इंडक्टर, ठीक है, यदि ऑसिलेटर सर्किट इंडक्टर एल व कैपेसिटर, जिसे संधारित्र कहते हैं हम लोग, व कैपेसिटर, इंडक्टर एल व कैपेसिटर सी की सहायता से बनाया गया है, यदि ऑसिलेटर सर्किट सहायता से एल व सी की सहायता से बनाया गया, मतलब फीडबैक पर एल और सी है, बनाया गया है, ठीक है, तो इस प्रकार का ऑसिलेटर, तो इस प्रकार का ऑसिलेटर, तो इस प्रकार का ऑसिलेटर, तो इस प्रकार का जो ऑसिलेटर होता है, ठीक है, तो इस प्रकार का ऑसिलेटर उच्च आवृत्ति, उच्च आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करता है, हाई फ्रीक्वेंसी के, ठीक है, उच्च आवृत्ति या हाई फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को जनरेट करता है, सिग्नल को जनरेट करता है। ठीक है, तो ये ऑसिलेटर क्या करता है आप लोगों का, अगर ऑसिलेटर आपका जिस पर या जो हमने किससे बनाया है एम्पलीफायर पर पॉजिटिव फीडबैक लगाकर, अगर वो सर्किट आप लोगों का जो फीडबैक सर्किट है वो रेजिस्टर और कैपेसिटर से बना है तो फिर ऑसिलेटर कैसे फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगा, निम्न आवृत्ति के फ्रीक्वेंसी को या निम्न आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करेगा। अगर इंडक्टर और कैपेसिटर की सहायता से बना है तो उच्च आवृत्ति के सिग्नल को जनरेटर कर, जनरेट करेगा। ठीक है, और कहां पर ऑसिलेटर का प्रयोग होता है, तो ऑसिलेटर का प्रयोग घड़ियों में भी होता है, जो आपकी क्वार्ट्ज की घड़ियां होती हैं वहां पर भी होता है। ठीक है, तो देखिएगा ऑसिलेटर का प्रयोग,
खाना नहीं भाई कोई।
ऑसिलेटर का प्रयोग,
भाई साहब तुमसे कह रहा हूँ, सुनते नहीं का?
ऑसिलेटर का प्रयोग क्वार्ट्ज जो मटेरियल होता है आपका या क्वार्ट्ज घड़ियों में भी किया जाता है, क्वार्ट्ज घड़ियों में किया जाता है, क्वार्ट्ज घड़ियों में भी
क्या पढ़ा रहे हो?
किया जाता है। ठीक है, ऑसिलेटर का प्रयोग कहाँ पर होता है आपका, क्वार्ट्ज वॉचेस में या क्वार्ट्ज की घड़ियों में भी होता है। ठीक है, इतना। इसी तरह से अगर मैं बात करूं जो हमारे माइक्रो प्रोसेसर या माइक्रो कंट्रोलर होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए भी एक बात लिख लेते हैं, ये भी क्वेश्चन आता है कि ऑसिलेटर का प्रयोग, ऑसिलेटर का प्रयोग माइक्रो प्रोसेसर व ऑसिलेटर का प्रयोग
तो सो जाओ।
ऑसिलेटर का प्रयोग माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर, ऑसिलेटर का प्रयोग माइक्रो प्रोसेसर व माइक्रो कंट्रोलर सर्किट में, माइक्रो प्रोसेसर व माइक्रो कंट्रोलर सर्किट में क्लॉक सिग्नल को जनरेट करने के लिए किया जाता है। क्लॉक सिग्नल वाली बात आपने डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में भी पढ़ी होगी। क्लॉक सिग्नल को जनरेट करने में किया जाता है, जनरेट करने में किया जाता है, जनरेट करने में किया जाता है। ठीक है, तो ऑसिलेटर का यूज कहाँ कहाँ पर होता है स्टूडेंट? सबसे पहले हमने कहा साथ के साथ बोलते जरूर रहे, किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को जनरेट करने के लिए। ठीक है, किसी भी विशिष्ट फ्रीक्वेंसी या विशिष्ट आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करने के लिए। ठीक है, फिर वहीं दूसरी बात अगर हम लोग कहते हैं तो कैसा आ जाएगा आपका कि ऑसिलेटर सर्किट में जो फीडबैक बना हुआ है, अगर वो फीडबैक एल और सी की हेल्प से, इंडक्टर और कैपेसिटर की हेल्प से बना है, ठीक है, तो फिर आपकी उच्च आवृत्ति का सिग्नल जनरेट होता है। और अगर ऑसिलेटर सर्किट आपका रेजिस्टर और कैपेसिटर की हेल्प से बना हुआ है, जो फीडबैक लगा है वो रेजिस्टर और कैपेसिटर से बना है, तो निम्न आवृत्ति की फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है। बाकी क्वार्ट्ज, वॉचेस या घड़ियों में भी इसका प्रयोग होता है। माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर सर्किट में क्लॉक सिग्नल को जनरेट करने के लिए भी ऑसिलेटर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इतना। चलिए, ऐसे अगर मैं बात करूं तो ऑसिलेटर का प्रयोग आपका जो आपके ऑडियो या रेडियो सिस्टम होते हैं उनमें भी किया जाता है। ठीक है, तो देखें यहां से ऑसिलेटर का प्रयोग, ठीक है, ऑसिलेटर, ऑसिलेटर सर्किट का प्रयोग, ऑसिलेटर सर्किट का प्रयोग, ऑसिलेटर सर्किट का प्रयोग रेडियो या, ठीक है, रेडियो कहने का मतलब होता है स्टूडेंट आप लोगों का उच्च आवृत्ति से, हाई फ्रीक्वेंसी से, उच्च आवृत्ति, ठीक है, या ऑडियो, ठीक है, ऑडियो होता है आपका निम्न आवृत्ति, लो फ्रीक्वेंसी, उच्च आवृत्ति या निम्न आवृत्ति, ठीक है, हाई फ्रीक्वेंसी और लो फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो ऑसिलेटर सर्किट का प्रयोग रेडियो या ऑडियो, ऑडियो फ्रीक्वेंसी पर चलने वाले, ऑडियो फ्रीक्वेंसी पर चालित डिवाइसेस में भी या युक्तियों में भी किया जाता है। चालित युक्तियों या डिवाइसेस में, युक्तियों में
तो लोग छोड़।
किया जाता है। एक मिनट, किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ से क्या कहा आपका कि ऑसिलेटर सर्किट का एक और यूज हमने देखा कि ऐसे डिवाइसेस, ऐसे इक्विपमेंट जो आपके निम्न आवृत्ति या उच्च आवृत्ति पर चलने वाले हैं, उनमें भी क्या होता है आपका ऑसिलेटर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है। इसी तरह से अगर मैं संचार प्रणालियों में बात करता हूं तो जैसे टीवी हो गया, रेडियो हो गया, इन सब में भी ऑसिलेटर का प्रयोग होता है। तो यहीं से आगे लिखते हैं ऑसिलेटर का प्रयोग, ऑसिलेटर का प्रयोग कम्युनिकेशन सिस्टम, ऑसिलेटर का प्रयोग, ठीक है, कम्युनिकेशन सिस्टम मतलब आपका संचार प्रणाली, ऑसिलेटर का प्रयोग संचार प्रणाली, ठीक है, कम्युनिकेशन सिस्टम में भी किया जाता है, ठीक है, में भी किया जाता है, ठीक है। अब कम्युनिकेशन सिस्टम में कहने का मतलब क्या आपका कि जैसे एग्जांपल के लिए अगर मैं कहूँ भी, ठीक है, तो कहाँ कहाँ पर होता है आपका, जैसे रेडियो में हो गया, ठीक है, या फिर टेलीविज़न में हो गया, रेडियो हो गया, टेलीविज़न हो गया, ठीक है, या फिर आप लोगों का मोबाइल फ़ोन हो गया, टेलीविज़न आदि, ठीक है। डायरेक्टली एटसेट्रा मैं लिख दे रहा हूं कि आदि में किसका प्रयोग होता है आपका, ऑसिलेटर का प्रयोग होता है, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं बात करता हूं फिर तो आगे का आपका अलार्म या बजेस की भी अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, यहीं से अगर मैं देखता हूं, कुछ बज रहा है क्या, तो यहीं से क्या कहा हमने कि अलार्म या जो बजेस आप लोगों के होते हैं, ठीक है, अलार्म या अलार्म या बजेस में, ठीक है, अलार्म या बजेस जो वाइब्रेट होते हैं, ठीक है, होते हैं ना वाइब्रेट वाली जो डिवाइसेस होती हैं, तो अलार्म या बजेस में भी इसी का प्रयोग होता है, ठीक है, किसका, ऑसिलेटर का। क्या ऑसिलेटर का प्रयोग आपका अलार्म या बजेस में भी किया जाता है। बाकी एक आप लोगों ने आजकल दीपावली के टाइम पर देखा होगा कि जितने भी लड़ियां या फिर अगर मैं इसी तरह से बात करूं जो डिस्को लाइट्स होती हैं, वहां पर भी ऑसिलेटर का प्रयोग होता है, ठीक है। तो ये क्या कहा आपका, ऑसिलेटर का प्रयोग, ऑसिलेटर का प्रयोग डेकोरेटिव लाइट्स में, सजावटी लाइट जिसे कहते हैं, ऑसिलेटर का प्रयोग सजावटी लाइटों में, ठीक है, सजावटी लाइटों में, ठीक है, ऑसिलेटर का प्रयोग सजावटी लाइटों, कहने का मतलब क्या आपका कि जैसे कौन होता आपका डिस्को लाइट हो गया, ठीक है, जो बार बार फ्लक्चुएट हो रही है, जैसे हमारे घरों में दीपावली में लड़ियां लगी थी, ठीक है, तो ऑसिलेटर का प्रयोग सजावटी लाइटों में भी किया जाता है, ठीक है, में भी किया जाता है, ठीक है। डिस्को लाइट में भी क्या होता है आपका, इन्हीं का प्रयोग होता है। ध्यान से एक एक बात को लिखते जरूर रहें, ठीक है। ये आप लोगों के क्या थे स्टूडेंट, आपके ऑसिलेटर्स के कुछ अनुप्रयोग थे, कुछ एप्लीकेशन थे। क्या क्या कहा, जोर जोर से मेरे साथ दोहराते रहें चीजों को। सबसे पहले हमने कहा कि किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को जनरेट करवाना, किसी भी विशिष्ट आवृत्ति को जनरेट करवाने के लिए ऑसिलेटर का प्रयोग होता है। तो आवृत्ति को ही जोड़ते हुए हमने दो बातें दिमाग में लगाई कि एक तो निम्न आवृत्ति होती है लो फ्रीक्वेंसी, और एक हाई फ्रीक्वेंसी होती है, उच्च आवृत्ति होती है। तो लो फ्रीक्वेंसी तब जनरेट होगी जब ऑसिलेटर रेजिस्टर और कैपेसिटर की सहायता से बनाया जाएगा। उच्च आवृत्ति तब जनरेट होगी जब वो इंडक्टर और कैपेसिटर की सहायता से बनाया जाएगा, ठीक है, इतना। फिर उसके बाद बात आई, यहां तक तो हम लोगों ने देखा था, ठीक है, कि लो फ्रीक्वेंसी और हाई फ्रीक्वेंसी। फिर बात आई स्टूडेंट आप लोगों की कि ऑसिलेटर का प्रयोग क्वार्ट्ज की घड़ियों में भी किया जाता है, ठीक है। इसी प्रकार से माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर में क्लॉक सिग्नल को जनरेट करने के लिए भी ऑसिलेटर का प्रयोग होता है। फिर इसी तरह से बात आई आप लोगों की कि ऐसे सर्किट या ऐसी डिवाइसेस या ऐसी युक्तियां जो उच्च आवृत्ति या निम्न आवृत्ति पर चलती हैं, उनको बनाने के लिए भी ऑसिलेटर का प्रयोग होता है। फिर बात आई कि संचार प्रणाली में जैसे रेडियो हो गया, टेलीविजन हो गया, मोबाइल हो गया, लैंडलाइन फोन हो गया, इन सबको बनाने में भी ऑसिलेटर का प्रयोग होता है। फिर बात आई कि जितने भी हमारे अलार्म या बजेस होते हैं, अलार्म होता है जो साउंड निकालता है, बजेस होता है जो सिर्फ वाइब्रेट होता है, तो अलार्म या बजेस को बनाने में भी होता है। इसी तरह से हमने बात कही कि सजावटी लाइटें जितनी भी होती हैं, डेकोरेटिव लाइट्स जितनी भी होती हैं, जैसे डिस्को लाइट हो गया या घरों पर जलने वाली लड़ियां हो गई, उन सबको बनाने के लिए भी कौन प्रयोग होता है आपका, ऑसिलेटर का प्रयोग होता है, ठीक है, इतना। चलिए अब यहीं से एक छोटी सी बात, अभी तक तो हमने क्या क्या देखा, अभी तक हमने देखा कि ऑसिलेटर था क्या, ठीक है, या ऑसिलेटर सर्किट क्या था। फिर दूसरी बात हमने देखी कि ऑसिलेटर सर्किट बनता कैसे है, ठीक है। तीसरी बात आई आपकी कि ऑसिलेटर का प्रयोग कहाँ होता है। अब बात आती है कि अगर हमने पॉजिटिव फीडबैक लगा दिया किसी एम्पलीफायर पर, तो वो कौन सी मेन कंडीशन है, वो कौन सी मुख्य शर्तें हैं जो लागू होंगी या जो जब अप्लाई होंगी या जो जब सत्यापित होंगी तभी ऑसिलेशंस होंगे या तभी आप लोगों का fluctuated signal, oscillated signal generate होगा। ठीक है, तो अगली बात आती है आप लोगों की ऑसिलेशंस को, ठीक है, क्या कहा आपका, ऑसिलेशंस जनरेट करने का सिद्धांत। ठीक है, ऑसिलेशंस को उत्पन्न करने के सिद्धांत या जनरेट करने के सिद्धांत। ठीक है, कि कब ऑसिलेशंस उत्पन्न होंगे, तो ऑसिलेशंस को उत्पन्न करने के सिद्धांत। ठीक है, ऑसिलेशंस को जनरेट करने के लिए जो प्रिंसिपल होते हैं, सिद्धांत। ठीक है, कि कब ऑसिलेशंस आपके जनरेट होंगे। ठीक है, तो क्या कंडीशंस होनी चाहिए और क्या कंडीशन सत्यापित होनी चाहिए, तभी जाकर सर्किट एक ऑसिलेटर की तरह काम करेगा या वो ऑसिलेशंस को जनरेट करेगा। इसके लिए हमारे पास एक साइंटिस्ट हुए थे, ठीक है, जिनका नाम था बार्कहाउसेन। ठीक है, इन्होंने दो कंडीशंस दी, ठीक है, और उन कंडीशंस को अपने नाम पर ही कहा बार्कहाउसेन क्राइटेरियन। ठीक है, बार्कहाउसियन क्राइटेरियन, ठीक है, कि बार्कहाउस का क्राइटेरिया। ठीक है, और ये क्राइटेरिया किस चीज के लिए था, ये था आपका ऑसिलेशंस को जनरेट कराने के लिए। ठीक है, कि कब ऑसिलेशंस होंगे, कब आपके सिग्नल में ऑसिलेशंस आएँगे। ठीक है, तो इन्होंने दो छोटी सी बातें कही थी और कैसे कही थी उन बातों को भी ध्यान से देखेगा। इन्होंने सबसे पहली बात क्या कही कि अगर मैं इस तरह से कह रहा हूं कि ये हमारा क्या है, कोई एम्पलीफायर सर्किट है, ठीक है, this is a amplifier circuit, कि ये हमारा कोई प्रवर्धक परिपथ है। इस तरह से हमने देखा कि ये हमारा क्या है, एक एम्पलीफायर सर्किट है। ठीक है, फिर हमने इसके बाद क्या कहा था, यहीं से जब हमने देखा था कि एम्पलीफायर है और एम्पलीफायर पर क्या हो रहा था, पॉजिटिव फीडबैक कनेक्ट हो रहा था, कि ये एक तरफ से इनपुट था और ये एक तरफ से क्या था आपका आउटपुट था। तो यहां से अगर मैं देखता हूं तो ये हमारा इनपुट था, ठीक है, और दूसरी साइड से जब हमने देखा तो यहीं से हमारा क्या निकल रहा था, इस तरह से अगर मैं बात भी करता हूं तो ये हमारा क्या था, आउटपुट था। तो एक हो गया इनपुट, एक हो गया आपका आउटपुट। ठीक है, अब ये इनपुट और आउटपुट कुछ इस तरह से निकल कर आ गए। फिर हमने अगली बात क्या कही थी कि यहां से फीडबैक, ठीक है, तो ये हमने कहा कि ये आ गया आपका फीडबैक। ठीक है, यही अगर हम लोग लिखते भी हैं तो ये हो गया आपका फीडबैक। फीडबैक कहने का मतलब क्या था, आउटपुट के कुछ भाग को इनपुट पर कनेक्ट करना। ठीक है, यहां से अगर हम लेकर भी चलते हैं तो ये हमने क्या कहा कि ये आप लोगों का आउटपुट के कुछ भाग को इनपुट पर कनेक्ट करना। ठीक है, और जब बात ऑसिलेटर सर्किट की हो रही थी तो हमने साफ-साफ कहा था कि फीडबैक से जो वैल्यू आएगी वो हमेशा कैसी होगी, आपकी पिछले इनपुट के साथ जुड़ेगी, क्योंकि ये फीडबैक कैसा था आपका, पॉजिटिव था। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से जब हमने बात की, कुछ इस तरह से सर्किट बनाया, तो हमने अब क्या कहा, ध्यान से देखना, ठीक है, बात को समझते हुए चलना कि कैसे मैं आप कह रहा हूं। ठीक है, अगर मैं इसी बात को यहीं से आगे प्रोसीड करता हूं तो मैंने क्या कहा सबसे पहले कि पहले एम्पलीफायर में कोई फीडबैक नहीं था। ठीक है, तो उस समय गेन, ठीक है, तो हमने क्या कहा, एम्पलीफायर का गेन, एम्पली एम्पलीफायर एम्पलीफायर का गेन, ठीक है, ये एम्पलीफायर के लिए लब्धि, ठीक है, एम्पलीफायर का गेन जब कोई फीडबैक नहीं था, जब कोई
भाई हो गया।
फीडबैक नहीं था, ठीक है, जब कोई फीडबैक नहीं था, ठीक है, यहीं से अगर हम देखते हैं कि कोई भी फीडबैक नहीं था, इसका मतलब क्या आपका कि ये सिस्टम कैसा था आपका, ओपन। ठीक है, तो क्या कहा आपको कि एम्पलीफायर का गेन जब यहां पर कोई भी फीडबैक नहीं था, इस स्थिति में जो गेन कहलाता है जब कोई फीडबैक नहीं होता है, उस गेन को कहते हैं ओपन लूप गेन। ठीक है, क्या कहा आपका, ओपन लूप गेन। ठीक है, ये यहां से कहा ओपन लूप गेन, या आप इसी बात को और कह सकते हैं खुले परिपथ का गेन। ठीक है, तो क्या कहा आपको, खुले परिपथ का गेन। ठीक है, ये हो गया आपका खुले परिपथ का गेन, सही है इतना। तो यहां से हमने क्या कहा कि किसी एम्पलीफायर के लिए गेन जब वो आपका ओपन सर्किट था, इसे हमने प्रदर्शित किया कैपिटल ए से। ठीक है, किससे प्रदर्शित किया हमने, कैपिटल ए से इसे प्रदर्शित किया। ठीक है, अब दूसरी बात क्या कही कि एक वो भी वैल्यू है जिससे हम यहाँ फीडबैक दे रहे हैं। तो दूसरी बात हमने कही कि फीडबैक फैक्टर, ठीक है, दूसरा हमने क्या लिया, फीडबैक फैक्टर लिया।
ठीक है, किस फैक्टर से हम लोग फीडबैक ले रहे हैं या कितने से गुणा करके कितने का मल्टीपल हम लोग फीडबैक ले रहे हैं, तो उसे हमने कहा बीटा, कि बीटा क्या आपका फीडबैक फैक्टर है। तब इन दोनों को अगर साथ में लिखा जाए, कहने का मतलब कि ए डॉट बी, ए गुणे बी, ये जो फंक्शन बनता है ये होता आपका लूप गेन। इसे क्या कहते हैं फिर? लूप गेन कहते हैं। भाई ये गेन था, ठीक है, ए क्या था आपका? गेन था, बीटा क्या आपका फीडबैक फैक्टर है या जो लूप बना रहा है। तो अगर मैं बात करता हूं ए इंटू बीटा की, तो ए इंटू बीटा होता आपका लूप गेन, ठीक है। तो मैंने क्या कहा स्टूडेंट, आपको अभी तक ध्यान से देखना, मैंने सिंपल सी बात आप लोगों से कही कि किसी भी एम्पलीफायर पर पॉजिटिव फीडबैक लगाकर आप ऑसिलेटर बना सकते हैं, पर वो ऑसिलेटर की तरह काम करेगा या नहीं करेगा उसके लिए कुछ कंडीशंस का फॉलो करना जरूरी है, कुछ कंडीशंस का सत्यापित होना जरूरी है। और वो क्या-क्या कंडीशंस हैं, वो कंडीशंस आपकी दो कंडीशंस हैं, ठीक है, जो कि किसने दी थी, बार्कहाउसेन एक साइंटिस्ट हुए थे, वैज्ञानिक हुए थे, उन्होंने दी थी और अपने नाम पर ही इन्होंने इसे बार्कहाउसेन क्राइटेरियन भी कहा था, ठीक है, कि अगर ये क्राइटेरिया, जैसा आप एग्जाम में कहते हैं कि क्राइटेरिया फिलअप नहीं हो रहा है, वही सेम बात कि अगर ये क्राइटेरिया फिलअप होगा तभी आप लोगों का ऑसिलेशंस जनरेट होगा। अगर ये क्राइटेरिया फिलअप नहीं होता है तो फिर ऑसिलेशंस नहीं होंगे, तब आपका कांस्टेंट सिग्नल ही आएगा, फ्लक्चुएटेड सिग्नल नहीं आ पाएगा। तो अब वो दो क्राइटेरिया क्या थे, वो दोनों कंडीशंस क्या थी, उन्हें देखेंगे स्टूडेंट हम लोग अगले क्लास में, अगले लेक्चर में, ठीक है। तो आज हम लोग यहीं तक रखते हैं, आप लोग ध्यान से इन बातों को देखें कि ऑसिलेटर क्या था आपका। सबसे पहले हमने स्टार्ट में जब देखा था कि डीसी को एसी में परिवर्तित करना, पीरियोडिक ऑसिलेटिंग सिग्नल्स को जनरेट करना, एकल दिशीय सिग्नल को यूनिडायरेक्शनल सिग्नल को बाई डायरेक्शनल में चेंज करना, ठीक है। फिर उसके बाद आया था कि किसी भी एम्पलीफायर में पॉजिटिव फीडबैक लगाया तब ऑसिलेटर बनता है। यूज कहाँ होता है, किसी भी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने में। रेजिस्टर और कैपेसिटर से बनाया तो निम्न आवृत्ति होगी, इंडक्टर और कैपेसिटर से बनाया तो उच्च आवृत्ति का सिग्नल होगा, ठीक है। फिर इसी तरीके से कहा क्वार्ट्ज घड़ियों में या माइक्रो प्रोसेसर और कंट्रोलर में क्लॉक सिग्नल के लिए, ठीक है। यहां मैंने कहा कि संचार प्रणाली में जैसे रेडियो, टेलीविजन, फोन, मोबाइल, इन सब में डेकोरेटिव लाइट्स में जैसे डिस्को लाइट में आपका। फिर बात आई ऑसिलेटर को उत्पन्न करने के सिद्धांत की तरफ। तो अभी सिर्फ मैंने आपको बेसिक बात बताई कि ये क्या-क्या होते हैं, सिद्धांत अभी नहीं बताया कि कंडीशंस क्या-क्या होनी चाहिए, वो डिस्कस करते हैं अगले क्लास में। तो आप लोग सभी लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आज के लिए थैंक यू स्टूडेंट्स।